हेलो दोस्तों, कैसे हैं? आज हम लोग नदी और नाव की धारा का सेकेंड पार्ट बना रहे हैं दोस्त। जो फर्स्ट पार्ट हम लोग बनाए थे जिसमें हम लोग उसका कॉन्सेप्ट सीखे थे, कुछ प्रॉब्लम सॉल्व किए थे। आज हम लोग कुछ प्रॉब्लम और सॉल्व करेंगे जो थोड़ा अलग-अलग टाइप का होगा, बट बेस्ड ऑन नाव और धारा के हिसाब से होगा दोस्त। कॉन्सेप्ट को समझने की कोशिश करना है, आपको हम पहले ही बताए थे मैथमेटिक्स कुछ नहीं है दोस्त, केवल कॉन्सेप्ट बेस्ड है। अगर हम कॉन्सेप्ट समझते हैं और क्वेश्चंस जो डिमांड कर रहा है उसको अगर हम लोग समझ लेते हैं तो प्रॉब्लम को सॉल्व करने में थोड़ा भी वक्त नहीं लगता है। ठीक है, तो हम लोग को सबसे बड़ा समस्या कहाँ हो जाता है? क्वेश्चन को समझने में। तो हम लोग समय न वेस्ट करते हुए इस बात को समझने की कोशिश करेंगे कि प्रॉब्लम क्या बोलता है। ठीक है, और प्रॉब्लम को समझकर देखिए कितना इजी बनता है। जैसे क्वेश्चन बोलता है कि एक कमल का फूल है, ठीक है, कमल का फूल कहाँ है? एक झील में है। तो सबसे पहले एक झील का फोटो, क्वेश्चन पढ़ के कोशिश कीजिएगा कि उसका फोटो बनाने का। अगर फोटो बन जाता है तो क्वेश्चन बनाना थोड़ा भी मुश्किल नहीं होगा दोस्त। क्लियर है? चलो, एक कमल का फूल है, ठीक है, एक कमल का फूल है, मान लेते हैं कमल का फूल है, चलिए कमल का फूल हो गया दोस्त। एक झील है, ये झील है। कमल का फूल कहाँ है भैया? तो झील से पाँच सेंटीमीटर ऊपर है। कहाँ है? यानी झील से ऊपर मतलब क्या? पानी की सतह से ऊपर। झील बोले तो पानी का सतह, पानी के सतह से पाँच सेंटीमीटर ऊपर है। क्लियर है? ठीक है। अब बोलता है तो झील जो कमल का फूल होगा तो उसका जड़ तो होगा ना भाई कहीं ना कहीं, तो जड़ है मान लो यहाँ पर, यहाँ पर होगा, ये उसका जड़ होगा और ये पानी से, ये पानी की सतह से ऊपर का पोजीशन होगा कमल के फूल का। अब बोलता है इस कमल का फूल पानी की सतह पे पाँच सेंटीमीटर ऊपर है, कमल का फूल है। अब हवा का तेज झोंका चला, हवा का तेज झोंका चला तो कमल का फूल क्या हुआ? ऐसा कि डूबेगा। तो बोलता है कमल का फूल पानी में आकर डूब जाता है हवा के तेज झोंका के कारण। तो कितनी दूरी पर जाकर गिरा भैया? तो दस सेंटीमीटर की दूरी पर जाकर गिर गया। ठीक है, पांच सेंटीमीटर ऊपर था और जाकर दस सेंटीमीटर दूरी पर हवा के झोंका के कारण पानी में डूब गया। तो बोलता है कि ये जो कमल का फूल है जिस पोजीशन पे स्थिर है वहां से इसकी ऊंचाई क्या है? मतलब यहां से जहां पर कमल का फूल धरती में लगा हुआ है वहां से ऊंचाई क्या है? कैसे बनेगा दोस्त?
सोचिए, पॉज कर लीजिए, सोच के खुद से बनाने की कोशिश कीजिए। वैसे तो हम बता ही देंगे, क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आ जाएगा, बट क्या कीजिएगा, जब भी हम आपको क्वेश्चन समझाने की कोशिश करते हैं आप वीडियो को पॉज कर लीजिए, कोशिश कीजिए खुद से बनाने का, चूंकि हम तो क्वेश्चन खुद समझा ही दे रहे हैं आपको, खुद से को-, कोशिश कीजिए, नहीं बने तब वीडियो देखिए दोस्त, अगर सीखना चाहते हैं तो लंबे समय तक माथे में टिकेगा, ठीक है। खुद से ट्राई कीजिए। चलिए हम ही बना देते हैं इसको, और खुद से ट्राई जरूर कर लीजिएगा। तो यहाँ से यहाँ तक क्या है, मान लेते हैं इसकी दूरी एक्स है, यहाँ से यहाँ तक की ऊंचाई जो है एक्स है। अब ये जो फूल है धरती से जो चिपका पड़ा है, ये ऐसे डूबेगा, ये ऐसे हवा का तेज होगा, हवा का तेज झोंका चला, ऐसे हवा का, हवा का झोंका चला। अब ये क्या हुआ, ऐसे गिरेगा, ठीक है, ऐसे गिरा। तो मान लेते हैं ऐसे आके कहाँ डूब गया, ये ऐसे आया और आके यहाँ पे कमल का फूल जो है ऐसे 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 यहाँ पर पानी की सतह के अंदर चला गया। कुछ ऐसे बनेगा दोस्त। तो कमल का फूल कैसे हो गया, कुछ ऐसे टाइप का आपको दिख रहा होगा। अगर इसको हम ढंग से इरेज कर दें तो आप देखेंगे कि ध्यान से देखिए, ये एक तरह का आपको 90 डिग्री का एंगल बना हुआ, या फिर यूं बोलें कि आपको एक राइट एंगल ट्रायंगल दिख रहा होगा। दिख रहा है? क्लियर है? राइट एंगल ट्रायंगल दिख रहा है। अब क्या करेंगे, इसमें आपको ये हाइट दिया पड़ा है और ये भी दिया पड़ा है, क्योंकि इसको तो हम मान लिए हैं एक्स, तो इसकी लंबाई क्या होगी, यहां से इसकी लंबाई क्या होगी, अब अंदाजा लगाइए तो क्या होना चाहिए। अब चूंकि पूरा का पूरा ये पौधा जो है ऐसे ना ऐसे डूबा है, यानी कि इसकी जो लंबाई होगी इसका क्या है, यहां से यहां तक, चाहे यहां से यहां तक जो आप बोल लीजिए, यहां से जो ऐसे डूबा है तो ये जो पूरा ऊंचाई होगा यही ना डूब के यहां तक आया है, ये जो ऐसे है यही ना डूब के ऐसे हुआ है, यानी यहां से यहां तक की जो ऊंचाई होगी वही इसकी ऊंचाई होगी। अगर इसको हम ए बी सी और इसको डी मान लें तो जो ए डी होगा, जो सॉरी सी डी जो होगा यही ना हमारा सी बी होगा, यानी कि C D is equal to C B होगा। तो C D is equal to क्या है, X plus five is equal to C B, यानी ये कितना हो गया एक्स प्लस फाइव। क्लियर हुआ? अब हम लोग जानते हैं पाइथागोरस थ्योरम, आपको तो पता होगा। पाइथागोरस थ्योरम क्या बोलता है, हम लोग हाइट एंड distance वाला चैप्टर जो हम लोग शुरू किए थे, हम लोग का जो फर्स्ट पार्ट था हम डाल देंगे आई बॉल में, आप देख लीजिएगा। उसमें हम लोग क्या सिखाए थे, ये जितना भी हम लोग जो ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो यूज़ करते हैं सब राइट एंगल ट्रायंगल पे यूज करते हैं। और राइट एंगल ट्रायंगल में ही हमारा पाइथागोरस थ्योरम भी लगता है। पाइथागोरस थ्योरम क्या बोलता है? अगर ये हमारा राइट एंगल ट्रायंगल है तो इसमें पाइथागोरस थ्योरम क्या बोलता है दोस्त? अगर मान लेते हैं ये एच है, ये पी है और ये बी है और ये 90 डिग्री है, तो H square is equal to P square plus B square होता है। क्लियर है? ये ध्यान में रखिएगा क्योंकि हर जगह हम लोग यूज करेंगे इसका दोस्त। पूरे हम लोग मैथमेटिक्स में जहां जहां भी जरूरत पड़ेगा हम लोग ट्रायंगल वाला जहां भी सेक्शन आएगा हम लोग वहां यूज कर सकते हैं इसको। तो इसमें हम लोग क्या निकालना है अपने को? अपने को एसी निकालना है। एसी क्या है? मान लेते हैं इसको परपेंडिकुलर है, इसको बेस मान लेते हैं, इसको हाइपोटेनियस मान लेते हैं। इसको क्या मान लिए? बेस। इसको क्या मान लिए? परपेंडिकुलर। इसको क्या मान लिए दोस्त? हाइपोटेनियस। यहां पर देखिएगा तो अब क्या बोलता है, हाइपोटेनियस इक्वल टू क्या हो जाएगा? कर्ण। हाइपोटेनियस मतलब क्या होता है? कर्ण होता है। इसको क्या बोलते हैं हम लोग? कर्ण बोलते हैं। इसको बेस मतलब क्या बोलते हैं? आधार बोलते हैं। और परपेंडिकुलर का मतलब क्या बोलते हैं? लंब बोलते हैं दोस्त। तो अब कर्ण बराबर क्या हो जाता है? हाइपोटेनियस इक्वल टू यानी x प्लस फाइव स्क्वायर है दोस्त, square is equal to P square, P मतलब एक्स स्क्वायर, बेस स्क्वायर है टेन का स्क्वायर। अब सॉल्व कर दीजिए इसको, क्या हो जाएगा? इसको अगर आप सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा? ए प्लस बी का होल स्क्वायर पर हम लोग तोड़ देंगे, ठीक है। A square plus B square plus two into A into B बराबर x square plus ten square, ठीक है। तो अब देखिए एक्स स्क्वायर यहां पर भी एक कट जाएगा, कट गया। अब देखिए क्या हो गया, पच पचे पच्चीस प्लस पाँच दूना दस एक्स बराबर दस का स्क्वायर बोले तो सौ, ठीक है। अब टेन एक्स बराबर क्या हो जाएगा? टेन एक्स। अब पच्चीस को बराबर के दूसरी तरफ ले जाएंगे तो क्या हो जाएगा दोस्त? इधर प्लस में है तो इधर माइनस में हो जाएगा। एक सौ माइनस पच्चीस is equal to seventy five. तो एक्स बराबर क्या हो जाएगा? पचहत्तर बटा दस। पचहत्तर बटा दस को हम लोग क्या लिख सकते हैं? Seven point five centimetre answer हो जाएगा। कि यानी कि ये जो पौधा है जमीन से साढ़े सात सेंटीमीटर ऊपर है, कहां तक? पानी की सतह तक, और इसके ऊपर फिर पांच सेंटीमीटर है। क्लियर हुआ दोस्त? देखिए आपके ऑप्शन में होगा, बस ऐसा था दोस्त, क्वेश्चन समझ में आ जाएगा, बन जाएगा तुरंत, ठीक है। चलिए अब हम लोग दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। दूसरा क्वेश्चन ये है कि एक आदमी है, ठीक है, एक आदमी शांत जल में पांच किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से नाव चला सकता है। यानी कि ये मान लेते हैं नदी है और वो शांत जल है, तो कितना चला सकता है? पांच किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से जाता है।
ठीक है, शांत जल में, ठीक है, ये किसमें है? शांत जल का चाल है। आपको याद होगा हम लोग अपना पिछला वीडियो में जो हम लोग बनाए थे, आपको ध्यान से देखिएगा, समझिए कॉन्सेप्ट को। कॉन्सेप्ट समझेंगे, बनाने में थोड़ा भी समय नहीं लगेगा, ध्यान दीजिएगा। शांत जल में एक आदमी का चाल हम लोग क्या लेते हैं? एक्स मानते हैं। याद होगा हम लोग शांत जल में एक्स माने थे और धारा की चाल हम लोग वाई माने थे। और धारा की चाल कितना है? एक किलोमीटर प्रति घंटा। धारा की चाल कितना है दोस्त? यहां पर हम लिख लेते हैं एक किलोमीटर पर आवर। किसका चाल है ये? धारा का चाल है, ठीक है। याद है ना, हम लोग शांत जल में डाल के क्या मानते हैं? एक्स मानते हैं, तो इसको हम लोग एक्स लिख लें और ये वाई। देखिए समझिएगा, कॉन्सेप्ट देखिएगा, बहुत इजी बन जाएगा, फटाक से बनेगा दोस्त। तो यानी कि क्या गिवन है, एक्स प्लस वाई बराबर पाँच और एक छः, ठीक है, और एक्स माइनस वाई बराबर पाँच में से एक घटा दीजिए, कितना हो जाएगा? चार। क्लियर है? कोई दिक्कत है तो बताइए। एक्स प्लस वाई मतलब इस आदमी का धारा के साथ चाल कितना हो जाएगा? पांच और एक छह, दोनों जोड़ते हैं हम लोग, याद होगा। और जब उल्टी दिशा में चलेगा, धारा इधर चल रही है और आदमी इधर चल रहा है, क्या हो जाएगा? घट जाएगा। तो पांच में से एक गया चार। क्लियर है यहां तक? यानी धारा के साथ छह किलोमीटर प्रति घंटा और धारा के उल्टी दिशा में चार किलोमीटर प्रति घंटा। कोई दिक्कत? अब क्वेश्चन ये बोलता है, आदमी एक पॉइंट ए है, ए से बी तक जाता है, ठीक है, और लौट के आ जाता है। ध्यान दीजिए, ए से बी तक जाता है और बी से ए तक लौट के आता है। क्लियर? जाना और आना, माने जितना दूरी जा रहा है उतना ही दूरी लौट के भी आ रहा है। इसको जाने और आने में एक घंटे का वक्त लगता है। time क्या दिया हुआ है मेरे दोस्त? time मतलब वन आवर दिया हुआ है। तब क्वेश्चन क्या बोलता है दोस्त? क्वेश्चन पूछता है कि ए जो है बी तक जाता है तो ए से बी की दूरी क्या है? ए से बी की दूरी क्या है? तो दूरी कैसे निकलेगा दोस्त? अब ध्यान दीजिएगा, हम लोग को जाने और आने में कितना वक्त लग रहा है? एक किलो, एक घंटा सॉरी। तो यहां से यहां तक जाने में समय क्या लगेगा? इधर जाएगा तो क्या होगा? धारा के साथ जा रहा है, धारा के साथ जा रहा है, तो distance upon x plus y plus distance upon, जब उल्टी दिशा में आ रहा है तब, ये सीधी दिशा में जा रहा है, उल्टी दिशा में आएगा तो x minus y is equal to one, यही होगा ना दोस्त। पूरा क्रक्स यही है। इस क्वेश्चन का क्रक्स क्या है? धारा की दिशा में जाना और उल्टी दिशा में लौट के आना, दोनों में एक घंटा लगता है इसका। क्लियर है? अब इसको सॉल्व कर दीजिए।
अब distance को डी ही मानेंगे ना दोस्त, distance को डी मान लिए हैं, एक्स प्लस वाई छः दिया है और एक्स माइनस वाई चार दिया है दोस्त, वन दिया है, तो सॉल्व कर दीजिए, आंसर आ जाएगा छः दूना बारह, two D plus three D equal to one, चार तीन बारह, छः दूना बारह, ठीक है, तीन दो five D upon twelve equal to one. अब सॉल्व कर दीजिए इसको, क्या हो जाएगा, five D equal to twelve, तो डी इजकल टू क्या हो जाएगा, ट्वेल्व अपॉन फाइव। अब इसको भागा दे दीजिए, कितना हो जाएगा, पाँच दूना दस और पाँच चौके बीस, ये है ना दोस्त, चौबीस पंचे बीस, ऐसा ठीक है, इतना किलोमीटर, किलोमीटर में है, किलोमीटर में, यानी क्या निकल गया कि ये जो आदमी है ये ए से बी तक की जो जाता है और लौट के आता है तो उसको 2.4 किलोमीटर की दूरी वो तय करता है, यानी ए से बी की दूरी कितनी निकल गई, 2.4 किलोमीटर। क्लियर है दोस्त? चलिए अब हम लोग अगला क्वेश्चन बनाते हैं दोस्त। अगला क्वेश्चन है, एक लड़का होता है, वो नदी में, पहले नदी का एक फोटो बना देते हैं दोस्त, समझना आसान हो जाएगा। एक लड़का जो है ए, ठीक है, लड़का है वो पॉइंट ए से बी तक, और इसको थोड़ा सा और लंबा कर लें दोस्त, जल्दी समझ में आएगा, ठीक है। ये तीनों दूरी बराबर है, क्लियर है, ये तीनों दूरी बराबर है। तो लड़का जो होता है ए से बी तक की दूरी, और ये सी मान लेते हैं, ठीक है। क्वेश्चन बोलता है लड़का जो है वो एक फिक्स समयावधि में धारा की दिशा में, धारा की दिशा में जो कि तीन किलोमीटर प्रति घंटा दिया है, यानी धारा का चाल कितना दिया हुआ है, धारा का चाल कितना दिया है, तीन किलोमीटर प्रति घंटा, यानी कि ये क्या दिया हुआ है, वाई दिया हुआ है दोस्त, क्लियर है, धारा की चाल वाई। और शांत जल में जो चलता है उसको हम लोग एक्स बोलते हैं। अब यहां समझते हैं, लड़का जो है धारा की दिशा में एक फिक्स time में जितना दूरी तय करता है, धारा के उल्टी दिशा में जब वो चलता है तो उससे डबल दूरी तय करता है। यानी कि धारा की उल्टी दिशा में चला, मान लेते हैं यहां से यहां तक, धारा की उल्टी दिशा में अगर ये एक्स दूरी तय करता है, कितना दूरी तय करता है, एक्स दूरी तय करता है, तो धारा की उल्टी दिशा में कितना दूरी तय करेगा, धारा की दिशा में कितना तय करेगा, टू एक्स दूरी तय करेगा। ये इधर से आया है, ये इधर गया है, कितना हो जाएगा, दो गुना दूरी तय करता है। दोगुना दूरी मतलब एक्स प्लस एक्स दूरी का तय करता है। समझ में आ रहा है, क्लियर है? तो अब पूछता है कि शांत जल में इस लड़के की चाल बताइए, उस नाविक की, उस आदमी की जो भी है उसका चाल बताइए। तो हम लोग उसको क्या मानते हैं, शांत जल में चाल क्या हो जाता है, एक्स होता है, ठीक है। तो उसका चाल को हम लोग एक्स मान लें। शांत जल में शांत जल में लड़का नाविक जो भी लिखा रहे, लड़का की चाल, ठीक है, एक्स, ठीक है, एक्स किलोमीटर पर आवर, क्योंकि सब घंटा किलोमीटर पर आवर में दिया हुआ है तो किलोमीटर पर आवर, ठीक है। तो अब समझना यह है कि धारा की दिशा में उसकी चाल क्या होगी, धारा की दिशा में, धारा की दिशा में क्या हो जाएगा दोस्त, धारा की दिशा में एक्स प्लस थ्री, एक्स है और ये धारा की चाल क्या है, थ्री है, तो कितना हो जाएगा x plus three kilometre per hour. और विपरीत दिशा में, उल्टी दिशा में, विपरीत दिशा में x minus y kilo, x y बोलते हैं दोस्त, एक थ्री किलोमीटर पर आवर। धारा की चाल तीन दिया हुआ है ना दोस्त, तो धारा की दिशा में क्या हो गया एक्स प्लस तीन और उल्टी दिशा में हो गया एक्स माइनस तीन। अब क्या बोलता है, समय तो बराबर है ना, एक ही समय में उल्टी दिशा में एक्स तय करता है, यहाँ एक्स को डी बना लेंगे दोस्त तो अच्छा लगेगा, डी है क्योंकि एक्स एक्स दो जगह हो जा रहा है, डी डी है, ठीक है। उल्टी दिशा में जब, सीधी दिशा में जब चलता है धारा के साथ तो दुगना दूरी तय करता है, ठीक है, और जब उल्टी दिशा में चलता है तो उसका आधा तय करता है। आप जैसे मर्जी वैसे बोल लीजिए, दुगना दूरी या आधा दूरी, ठीक है, आपको जैसे मर्जी बोल सकते हैं। क्वेश्चन में दुगना दिया हुआ है, ठीक है, आपको समझाने के लिए हम समझा दे रहे हैं। बहुत सारे क्वेश्चंस में लिखा रहेगा इसका आधा तय करता है, तो मतलब क्या हुआ, उसका दुगना तय करता है। दोनों में से आप कोई भी चीज ले सकते हैं, ठीक है। अब बोलता है दोनों को जाने में समान समय लगता है, समान समय अवधि है, यानी कि उल्टी दिशा में जो दूरी तय करता है और सीधी दिशा में जो दूरी तय करता है दोनों बराबर है। तो कितनी दूरी तय करता है दोस्त, अब यहां पर ध्यान देना है, कितनी दूरी तय करता है, दुगनी दूरी तय करता है, दुगनी दूरी तय करता है। डी प्लस डी कितना हो गया, टू डी हो गया, कितना हो गया, टू डी। क्लियर है। तो अब निकालना है कितना वो समय लिया, समय तो बराबर है, जाने में जो समय लग रहा है आने में समय लग रहा है, दोनों समय बराबर है। तो पहला जाने में जो समय लगा, जाने में A to B, B to A, उल्टा दिशा में पहले निकालें, सीधा दिशा में भी निकाल सकते, दोनों हम लोग को निकालना है। तो सी बी की दूरी का समय, सी से बी की दूरी जाने में, सी से बी, ये धारा की दिशा में जा रहा है, समय कितना लगेगा, समय बराबर क्या होता है, समय बराबर क्या होगा दोस्त, याद है ना, चाल बराबर दूरी बटा समय निकालते हैं, तो समय बराबर क्या होता है, दूरी बटा चाल। क्या होगा, दूरी बटा चाल। तो दूरी क्या है हमारा, टू डी, सीबी की दूरी है, टू डी है, दूरी बटा चाल, दूरी क्या हो गया दोस्त? टू डी, चाल क्या हो गया? एक्स प्लस वाई, धारा की दिशा में जा रहे हैं ना, सीबी बोले तो धारा की दिशा में। अब धारा को उल्टी दिशा में बी ए दूरी तय करता है, बी ए की दूरी का समय, ये, ये है अनुकूल दिशा में, ये है उल्टी दिशा में, ये है उल्टी दिशा में, उल्टी दिशा में एक्स माइनस वाई कर लेंगे, d upon x minus y. अब देखिए उल्टी दिशा में क्या होगा, एक्स माइनस वाई का वैल्यू कितना दिया हुआ है, यहाँ एक्स प्लस वाई का वैल्यू कितना दिया हुआ है, एक्स प्लस थ्री दिया हुआ है, two d upon x plus three और d upon x minus y को मतलब एक्स माइनस थ्री, ठीक है। अब दोनों समय क्या लगा है दोस्त, बराबर लगा है, तो दोनों बराबर हो जाएगा, सिंपल। हमको निकालना क्या है, एक्स तो निकालना है, शांत जल में लड़के की चाल निकालनी है। सॉल्व कर दीजिए, two d upon x plus three is equal to d upon x minus three, तो डी से डी कट गया, सॉल्व कर दीजिए, x plus three cross multiply कर दीजिए, बराबर two into x minus three, क्या हो जाएगा, एक्स प्लस थ्री बराबर टू एक्स माइनस छः। अब वेरिएबल वाले को एक तरफ, नॉन वेरिएबल वाले को एक तरफ कर दीजिए, तो इसको इधर कर दीजिए और इसको इधर कर दीजिए, तो टू एक्स माइनस एक्स बराबर थ्री प्लस सिक्स, तो एक्स बराबर क्या हो गया, nine, x is equal to nine, क्या निकल गया, किलोमीटर पर आवर। यानी कि शांत जल में उस लड़के की चाल कितनी निकल गई दोस्त, नौ किलोमीटर पर आवर। क्लियर हुआ? जाने में धारा की दिशा में जो दूरी तय की गई, उल्टी दिशा में जो दूरी तय की गई उसकी दुगनी थी सेम टाइम में। तो हम दोनों क्या कर लिए, दोनों का दूरी निकालने में जो लगा समय निकाल लिए। ये दोनों समय को क्या, दोनों समय बराबर था, धारा की दिशा में और धारा की उल्टी दिशा में। धारा की दिशा में जो समय लगा और उल्टी दिशा में जो समय लगा, दोनों को हम बराबर कर दिए और हमारा सॉल्व कर दिए, तो एक्स का वैल्यू शांत जल में चाल निकल गई दोस्त। क्लियर है? चलिए एक लास्ट क्वेश्चन और सॉल्व कर लेते हैं दोस्त। हाँ दोस्त, अब हम लोग अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या बोलता है, दो नाव है, ठीक है, सेम नदी वाला क्वेश्चन है दोस्त। पहले नदी का फोटो बना लेते हैं। देखिए हम क्या करते हैं, क्वेश्चन को सॉल्व करने के पहले उसका हम फोटो बनाते हैं। मेरे लिए सॉल्व करना बहुत आसान हो जाता है। हम आप लोग को भी बोलेंगे, जब भी आप लोग क्वेश्चन बनाइए ना, सॉल्व कीजिए, कम से कम उसका फोटो बनाइए। फोटो बनाने का मतलब अगर फोटो बढ़िया से बन जाता है ना, तो समझ लीजिए कि आधा से अधिक प्रॉब्लम आप सॉल्व कर लिए।
ठीक है, कोई कहावत ऐसा बोलते हैं ना, युद्ध जीतने के क्या होता है ना कि अगर सही स्टेप आप ले लेते हैं तो मतलब सही डायरेक्शन में प्लान कर लेते हैं, मतलब आप आधा युद्ध जीत लेते हैं। तो यही सही डायरेक्शन का प्लान है दोस्त। एक फोटो बनाने की कोशिश कीजिए जो हमको लगता है आपको भी काम करेगा। क्वेश्चन ये बोलता है कि दो नाव है, ए और बी, दो नाव है, दोनों के बीच की दूरी कितनी है दोस्त? 108 किलोमीटर। ठीक है, अब ए जो है धारा की दिशा इधर से है, ऐसे है। ठीक है, अब बोलता है ए जो है बी की तरफ बढ़ता है, धारा की दिशा में बढ़ता है, ए बी की तरफ बढ़ता है, नहीं धारा की दिशा के साथ बढ़ता है। ठीक है, धारा की दिशा को यहां पर हम लोग हमेशा वाई मानते हैं। ठीक है, तो धारा की दिशा के साथ बढ़ता है, कैसे? 12 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से। इसकी गति कितनी है? 12 किलोमीटर प्रति घंटा। शांत जल में इसकी चाल है, शांत जल की चाल दी हुई है 12 किलोमीटर प्रति घंटा। और बी जो है ए की तरफ बढ़ रही है 15 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से, यानी कि ए जो है बी की तरफ शांत जल में 12 किलोमीटर प्रति घंटा की तरफ बढ़ रही है और बी जो है ए की तरफ धारा की उल्टी दिशा में 15 किलोमीटर प्रति घंटे की तरफ बढ़ रही है। धारा की दिशा हम मेरे पास नहीं दिया हुआ है तो हम इसको वाई मान लेते हैं। तब ये बोलते हैं क्वेश्चन में क्या मांगता है कि ए और बी किस जगह पर एक दूसरे से मिलेंगे। ए बढ़ना शुरू किया, बी आना शुरू किया, तो किस जगह पर मिलेंगे? तो आप क्या कीजिए, इसको मान लीजिए एक पॉइंट पी है, तो ए को पी तक पहुंचने में जो समय लगेगा, बी को भी पी तक पहुंचने में उतना ही समय लगेगा। यहां तक तो क्लियर है ना दोस्त? यानी दोनों पी बिंदु पर मिलता है, मतलब ए चलते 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 पी तक आया और बी भी चलते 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 पी तक आया, तो दोनों ए से पी की दूरी लगने वाला समय और बी से पी तक लगने वाला समय दोनों बराबर होगा, समय बराबर होगा, दूरी नहीं दोस्त। क्लियर है? यानी कि मान लेते हैं टी समय में, टी समय में ए पी तक पहुंचा और बी पी तक पहुंचा, दोनों का समय क्या होगा? बराबर होगा। दूरी बराबर होगी कि नहीं मालूम नहीं दोस्त, लेकिन समय तो बराबर होगा, ये तो मालूम है। क्लियर है? तो हमको निकालना क्या है, तो कितने समय में टी का वैल्यू निकालना है दोस्त। क्लियर है? चलिए अब क्या क्या हमको दिया हुआ पहले ये समझ लेते हैं। धारा की दिशा, धारा की जो चाल होगी, धारा की चाल क्या होगी दोस्त? चाल बराबर y किलोमीटर पर आवर, यही हम लोग हमेशा रखते हैं ताकि हम लोग को समझना आसान हो, कैलकुलेशन हम लोग का बहुत फास्ट हो जाता है। X शांत जल में चाल और y धारा की चाल, बाकी सब अपने आप बनने जाता है। तो a की चाल क्या हो जाएगी धारा की दिशा में, a की ए की चाल क्या हो जाएगा दोस्त? बारह प्लस एक्स वाई है, सॉरी वाई वाई वाई, बारह plus Y kilometre per hour, ठीक है। और बी की चाल हो जाएगी, अब चूंकि बी कैसे चल रहा है, धारा की उल्टी दिशा में चल रहा है, ये कैसे है, उल्टी दिशा में, तो कितना हो जाएगा, पंद्रह माइनस वाई, ठीक है। ए चूंकि धारा की दिशा में चल रहा है तो बारह प्लस वाई कर दिए, ठीक है। और बी जो है धारा की उल्टी दिशा में चल रहा है, धारा की उल्टी दिशा में चल रहा है, तो हम लोग क्या कर दिए, पंद्रह माइनस वाई कर दिए। यहां तक तो क्लियर है दोस्त। अब जो यहां से यहां तक की दूरी तय करेगी ए, ए नाव जो यहां से यहां तक कितना दूरी तय करेगा, अगर मानते हैं टी समय में हो गया, माना कि टी समय में ए पी से, ए से पी तक पहुंचता है, ए एंड बी टी समय में पी तक पहुंचता है, ए से बी, ए और बी दोनों टी समय में पी तक पहुंचता है, ठीक है। तो दोनों का distance क्या होगा, क्योंकि टोटल distance मेरे पास 108 किलोमीटर दिया हुआ है, तो ये दूरी कितनी होगी, ए से पी तक पहुंच, ए से पी की दूरी क्या होगी, ए पी की दूरी, चाल बराबर क्या होता है दोस्त, चाल बराबर दूरी बटा समय, तो दूरी बराबर क्या होगा, चाल गुना समय। चाल क्या है, बारह प्लस वाई, और समय क्या है भैया, टी, टी हम लोग मान लिए हैं टी, क्लियर है। एक पी का तो दूरी निकल गया इतना, और पीबी की दूरी, बीपी की दूरी कितनी हो गई भैया बताइए, पंद्रह माइनस वाई इंटू टी, पंद्रह माइनस वाई देखिए यहां पर है ना, और इंटू टी, उतना समय लगा। अब ये क्या होगा, दोनों दूरी को अगर जोड़ देंगे तो 108 किलोमीटर निकल गया ना जी। ए पी तक पहुंचा तो इतना दूरी तय किया, और बी जो है बीपी यहां तक पहुंचा तो इतना दूरी तय किया, दोनों दूरी जोड़ दीजिए, क्या हो जाएगा, बारह plus Y into T plus पंद्रह माइनस वाई इंटू टी बराबर कितना हो गया भैया, 108 हो जाएगा ना। आप जोड़ दीजिए, गुना कर दीजिए, टी से कर दिएगा तो कितना हो जाएगा, बारह T plus Y T plus पंद्रह टी माइनस वाई टी बराबर एक सौ आठ। अब यहाँ देखिए वाई टी वाई टी कट गया, पंद्रह बारह सत्ताईस टी बराबर एक सौ आठ, सत्ताईस होगा ना जी, पंद्रह दो सत्रह दस सत्ताईस, ठीक तो है। टी बराबर एक सौ आठ बटा सत्ताईस, कितना बार में कटेगा, सत्ताईस दूनी चौवन दूनी एक सौ अट्ठा, एक सौ आठ, चार बार में कट जाएगा जी, यानी कि फोर आवर्स।
यानी कि ए से पी तक और बी को पी तक आने में चार घंटा लगेगा और चार घंटा पे दोनों एक दूसरे को पी बिंदु पर मिल जाएंगे दोस्त। ठीक है, सारा क्वेश्चन तो आपके स्क्रीन पे मिल जाएगा दोस्त, बढ़िया समझ के बनाइएगा, क्वेश्चन को समझने की कोशिश कीजिएगा। हमको ऐसा लगता है कि अब आपसे कोई सवाल नहीं छूटेगा। ये जितना भी आपको हम प्रॉब्लम बता रहे हैं सब किसी न किसी एग्जाम में आया हुआ है। ssc clerk है, ssc ग्रेजुएट लेवल है, सीपीओ है, अलग-अलग एग्जाम में आया होगा। आप पिछले वीडियो में भी देखे होंगे, सारा एग्जाम में कोई तीन बार आया है, कोई चार बार आया है, कोई दो बार आया है, कोई अलग-अलग एग्जाम में आया हुआ है। सारा प्रॉब्लम हम वैसा ही आपको बता रहे हैं। आपको करना क्या है दोस्त, आपके पास जो भी किताब हो उसको लेकर प्रैक्टिस कीजिएगा। क्वेश्चन में कोई दम नहीं है दोस्त, सिर्फ एक ही जगह है आपको समझना है। एक बार आप प्रॉब्लम को समझ लीजिए, बनाना फटाफट बनता है दोस्त। एक्स वाई निकाले, एक्स प्लस वाई कर दिए, एक्स माइनस वाई कर दिए, या तो आपसे क्या क्या पूछ सकता है पहले ये देखिए ना, या तो दूरी पूछेगा, या तो समय पूछेगा, या तो चाल पूछेगा, और क्या पूछेगा। एक ना होगी, दो ना होगी, हम लोग लगभग सब सवाल ट्राई कर रहे हैं दोस्त समझने का, पढ़ने का। आपको क्या करना है, बस प्रैक्टिस करना है। पूरा खेला दोस्त प्रैक्टिस का है। ठीक है, अगले वीडियो में हम लोग किसी नए सेक्शन के साथ मिलते हैं। प्रैक्टिस कीजिएगा, जो नहीं बनेगा आप हमको कमेंट बॉक्स में भेजिए, जो भी दिक्कत होगा बताएंगे, कोशिश करेंगे दोस्त आपको। ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में। बाय दोस्त।